आपके चेहरे पर मुहासे या दाग धब्बे झाइयाँ हो जाती हैं तो आपके फेस पर बहुत ही बुरे लगते हैं और आप इसका एलोपैथिक क्रीम या इसकी मेडिसिन लेते लेते थक गए हैं तो आपको हम आयुर्वेदिक उपचार इसका बताने वाले हैं। इसके उपयोग से आपके फेस पर जो दाग धब्बे या झाइयाँ हैं वो जड़ से ख़त्म हो जाती हैं। तो इस वीडियो के अंत में हम आपको बताने वाले हैं, तो आप हमारे साथ इस वीडियो को अंत तक देखते रहें। आज हम बात करेंगे सेमल के बारे में कि सेमल कैसे दिखता है, उसकी पहचान, उसके गुण, उसके धर्म, उसके उपयोग, उसकी मात्रा इत्यादि बातें इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। सेमल को भी हम कई नामों से जानते हैं। इसको रक्त पुष्पा, तालु वृक्ष, मोचनी, सेमर, मोचरस, कटी सेमल इत्यादि नामों से जानते हैं। आप अपने क्षेत्र में इसको किस नाम से जानते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। तो ये semal ka ped बहुत ही बड़ा होता है। इसके ऊपर मोटे-मोटे और तीखे मजबूत कांटे होते हैं। इसकी डालियों के सिरे पर पत्ते झुमके की तरह लगते हैं। प्रत्येक झुमके में पाँच से सात पत्ते होते हैं और हर एक पत्ता चार से लेकर बारह इंच का लंबा होता है। बसंत ऋतु में इसके वृक्ष के ऊपर लाल रंग के बड़े-बड़े फूल आते हैं। इन फूलों की सब्जियां बड़ी चाव के साथ खाई जाती है। इसके पश्चात इसके वृक्ष पर आग के या अर्क के फलों के समान इसमें फल आते हैं। इसमें से बहुत सी मुलायम रुई निकलकर चारों तरफ उड़ जाती है। ये रुई बंगाल में गद्दी तकिया भरने के काम आती है। इसके बीज काले रंग के होते हैं। इस वृक्ष के गोंद को मोचरस कहते हैं। इसके नीचे की जड़ सेमल मूसली कहते हैं। यह ख्याल रखना चाहिए कि ये औषधि का प्रयोग एक वर्ष से डेढ़ वर्ष तक के छोटे पौधे का किया जाता है। जो ज़्यादा पुराना पेड़ हो जाता है उसकी जड़ का जो कंद है वो हमारे किसी काम का नहीं रहता है, क्योंकि उसमें औषधीय गुण कम हो जाते हैं। आयुर्वेदिक मतानुसार सेमर मधुर, वीर्यवर्धक, बलकारक, कशैला, शीतल, हल्का, रसायन, कफकारक, कामोदीपक, रक्तपित्त, पित्त को कम करने वाला, रुधिर के दोषों को हरने वाला होता है। इसकी जड़ स्वाद में मीठी, शीतल, पौष्टिक, आंतों को संकोचन करने वाली, पित्त का नाश करने वाली, शरीर की गर्मी को शांत करने वाली और सूजन को हरने वाली होती है। इसकी छाल कसैली, कफनाशक, मूत्र पौष्टिक और किंचित होती है। इसके फल कड़ुए, कसैले, शीतल, स्वादिष्ट, मलरोधक, कफ और पित्त को दूर करने वाले होते हैं। साथ में ही रक्त को ये शुद्ध करते हैं। ये तिल्ली की बीमारी और श्वेत प्रदर में बहुत लाभदायक होते हैं।
इसके फल मीठे, शीतल, पचने में हल्के, उत्तेजक, मूत्रल, पौष्टिक, कामोदीपक, कफ निसारक, धातु परिवर्तक, रक्त को शुद्ध करने वाले, मूत्र इंद्रियों की श्लेष झिल्लियों को बहुत लाभदायक होते हैं। सेमर का गोंद अर्थात मोचरस कसैला, मलरोधक, वर्णकारक, पौष्टिक, कामोदीपक, बुद्धिवर्धक, शीतल, बाहरी, वीर्यवर्धक, रसायन, कफकारक, गर्भस्थापक, अतिसार, प्रवाहिका, रक्त रोग, आम अतिसार, रक्त अतिसार को दूर करने वाले होते हैं। इसके फूल, खसखस और शक्कर तीनों को बकरी के दूध में औटाकर दिन में तीन बार देने से आपके खूनी बवासीर में बहुत लाभ होता है। इसके पत्तों को पीसकर गांठों पे बांधने से आपके गांठों की जो सूजन है वो भी दूर होती है। इसका गोंद एक उत्तम कामोदीपक चीज़ है। इसमें लैटिन और गैलिक एसिड बहुत ही बड़ी मात्रा में रहता है। जिन रोगों में संकोचन औषधियों की आवश्यकता होती है उसमें ये बहुत सफलतापूर्वक दिया जा सकता है। इसके गोंद में पौष्टिक और जीवन विनिमय क्रिया को शुद्ध करने वाले तत्व भी रहते हैं। इसका उपयोग अतिसार, रक्त अतिसार और खून रक्त श्रम में बहुत सफलतापूर्वक दिया जा सकता है। जिनके मुंह पे दाग धब्बे या झाइयाँ हो जाती हैं वो ऐसे में 25 ग्राम जायफल, 50 ग्राम मजिस्टा, 10 ग्राम दालचीनी, 10 ग्राम सेमल के कांटे, 10 ग्राम कड़ी पत्ता की छाल और 100 ग्राम एलोवेरा, इन सभी को आप डेढ़ लीटर पानी में 48 घंटे के लिए भिगोकर रख दें। उसके बाद इसको उबालें। जब उबलते उबलते एक चौथाई रह जाए, एक सूती कपड़े से छानकर 250 ग्राम तिल के तेल में ये सिद्ध करें। उसके बाद कांच की शीशी में आप भरकर रख लें और इस तेल को आप सुबह, शाम और या रात को सोते समय लगाते हैं तो आपके जो चेहरे पे काले दाग धब्बे या झाइयाँ हैं वो कुछ ही समय में दूर हो जाती हैं। इसके फूलों का चूर्ण शहद में मिलाकर चाटने से आपका रक्त पित्त मिटता है। इसी के साथ आप इस फूलों को रात भर पानी में भिगोकर मसल कर छान कर उसमें राई का चूर्ण मिलाकर पिलाने से आपकी पीलिया की वृद्धि मिटती है। इसकी छाल का क्वाथ पिलाने से आपके शुक्र प्रमेह भी मिटता है। इसके बीज तीन से चार आप खा लेते हैं तो आपके चेचक की बीमारी कभी नहीं हो सकती है। रसौत को पानी में गलाकर छानकर इसमें मोच रस मिलाकर पीने से आपका रक्त पिदर मिटता है। इसके पत्तों की लुगदी मांसपेशियों की सूजन मिटाने में बहुत कारगर औषधि मानी जाती है।
पेशाब रुक रुक के आना, जलन के साथ आना, एक एक बूंद आना या दर्द के साथ आना या पेशाब में खून आना आदि समस्या होने पर आप इसके छोटे वृक्ष की जो अंत के कोने की जो जड़ें होती हैं उसको लेकर आप पीसकर उसमें दूध और मिश्री मिलाकर आप इसको पीते हैं तो आपकी जो पुराने से पुराने मूत्र कुच्छता है वो भी दूर होती है। और इसी चूर्ण को आप और इसके चूर्ण को फंकी देते हैं तो आपका आम अतिसार भी मिटता है। बच्चों के दस्त होने पर आप इसका गोंद एक से दो ग्राम की मात्रा में मिश्री मिलाकर देने से बच्चों के दस्त तुरंत बंद होते हैं। एक से दो साल पुराना सेमल का पौधा लेकर उसकी जड़ को आप उखेड़ लें और छाया में सुखा लें और उसका पाउडर बनाकर आप सेवन करते हैं तो आप इन नपुंसकता या उसकी शिथिलता भी मिट जाती है और उसमें उत्तेजना आ जाती है। इसके सूखे हुए फूल, पोस्ता के दाने, शक्कर, इन तीनों चीज़ों को आप बकरी के दूध में औटाकर गाढ़ा कर लें और आठ ग्राम की मात्रा में दिन में तीन बार आप लेने से आपके खूनी बवासीर और रक्त पित्त दोनों मिट जाते हैं। इस सेमर का एक घी भी बनाया जाता है जिसको पितरनाशा घृत के नाम से भी जानते हैं। इसको बनाने के लिए हरे आंवले का रस, बिदारी कंद का रस, सेमर के फूलों का रस, शतावरी का रस, गाय का दूध, गाय का घी, ये सब चीज़ें आप अस्सी अस्सी तोला ले लें। डामर की जड़ें, गन्ना की जड़ें, दाब की जड़ें, कांस की जड़ें, मूंज की जड़ें, ये पाँचों चीज़ें आप सोलह सोलह तोला लेकर चार सेर पानी में औटाएं। जब एक सेर एक सेर का मतलब अस्सी तोला पानी बाकी जब रह जाए उसको छानकर उपयुक्त आंवले के रस में इत्यादि मिला दें और उसको इकट्ठा करके हल्की आंच पर पकाएं। जब ये सब चीज़ें जल जाएं, केवल घी मात्र शेष बच जाए तो उसको उतार कर आप रख लें। उसमें मुलैठी, निशोत, यवक्षार, बिधारे का चूर्ण चार चार तोला और शक्कर बत्तीस तोला मिलाकर बोतल में भर लें। विधारा अगर आपको ना मिले तो आप उसकी जगह सुमंदर सोस की लकड़ी का चूर्ण भी ले सकते हैं। इस घी को प्रतिदिन सवेरे और शाम एक से दो तोला की मात्रा में गर्म दूध में डालकर पीना चाहिए और खाने में आपको खट्टा, खारा, चरपरा, तीक्ष्ण गर्म पदार्थों का परहेज करना चाहिए। इस प्रकार आप इस घृत या घी का उपयोग कुछ दिनों तक करते हैं तो आपके स्त्रियों के जो रक्त प्रदर की समस्या है उसमें रामबाण फ़ायदा देखने को मिलता है। तो इस प्रकार आप इस सेमल या मोच रस का प्रयोग करके इन सारी बीमारियों से बच सकते हैं।
और आप अपने क्षेत्र में इस मोचरस या सेमर का प्रयोग कौन सी बीमारी में किस प्रकार करते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। और ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आने वाली जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। और हम कल फिर मिलेंगे एक नई औषधीय जानकारी के साथ। आप हमारे साथ अंत तक जुड़े रहे, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।